नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। पिछले कुछ महीनों से देश में एक अजीब सा वातावरण बना हुआ है और देश में भी खास तौर से उत्तर भारत में गोस्वामी तुलसीदास कृत रामचरितमानस को लेकर तरह-तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। उनकी चौपाइयों दोहों को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं कि और उसका विमर्श जो तैयार किया जा रहा है कि ये दलितों और पिछड़ों के खिलाफ है, उसको जातिवादी रंग देने की कोशिश हो रही है। एक साहित्यिक रचना, एक धार्मिक ग्रंथ को इस रूप में, जो ऐसा ग्रंथ जो हिंदुस्तान के घर घर में है, जिसका सम्मान पीढ़ी दर पीढ़ी होता आ रहा है, उसको लेकर अपने राजनीतिक हित के लिए सवाल उठा रहे हैं। सवाल उठाने वालों को न रामचरितमानस की जानकारी है, न उसके संदर्भ की जानकारी है, न जो उसमें लिखा है उसकी समझ है। ये विवाद काफ़ी दिन से चल रहा था। इसकी शुरुआत की बिहार के जो मंत्री हैं, शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव, उन्होंने तीन चीज़ों का नाम लिया, एक मनुस्मृति, एक रामचरितमानस और, और दूसरा हेडगेवार का जो लिखा हुआ है बंच ऑफ थॉट्स, उसको लेकर कि ये नफ़रत फैलाने वाली किताबें हैं। रामचरितमानस के बारे में इस तरह की बात बोलने के लिए जो समझ, जो बुद्धिमत्ता, जो अधिकार होना चाहिए वो इनमें से किसी के पास नहीं है। इनके पास न स्वामी प्रसाद मौर्य जो समाजवादी पार्टी के नेता हैं, इस समय akhileshyadav के सबसे चहेते हैं। इस मुद्दे को उठाने के बाद उनको akhileshyadav ने प्रमोशन दिया कि जैसे उन्होंने बहुत बड़ा काम किया हो, बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल की हो। लंबे समय से ये, ये सब चल रहा था। आज उत्तर प्रदेश विधानसभा में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogiadityanath ने इनका जवाब दिया और जवाब ऐसा कि मुझे लगता है कि रामचरितमानस को मानने वाले या बल्कि हम कहें दुनिया भर में जहां भी जो भी हिंदू है उसके मन को संतुष्ट करने वाला बयान, उसके मन को आश्वस्त करने वाला बयान, उसके मन को गर्व से भर देने वाला बयान, ऐसी बात कही उन्होंने। और वो बोले एक संत की तरह, एक समाज सुधारक की तरह, एक राजनेता की तरह, और उनकी पूरी शब्दों और उनकी शैली में कहीं भी कटुता नहीं थी, कहीं भी विद्वेष का भाव नहीं था, लेकिन हिंदू धर्म के प्रति हो रहे इस तरह के अपमानजनक व्यवहार की पीड़ा ज़रूर थी।
वो उनके उनके बयान से परिलक्षित हो रही थी। उन्होंने अपनी बात की शुरुआत की राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की कविता की कुछ पंक्तियों से, और वो कविता है, मूल जानना बड़ा कठिन है नदियों और वीरों का, धनुष छोड़कर और गोत्र क्या होता है रणधीरों का, पाते हैं सम्मान तपोबल से भूतल पर शूर। आखिरी पंक्ति को ध्यान से सुनिए, जाति-जाति का शोर मचाते केवल कायर क्रूर। ये रामधारी सिंह दिनकर ने लिखा है। वो भारतीय जनता पार्टी के नेता नहीं थे, वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक नहीं थे, वो मोदी भक्त नहीं थे, वो अंधभक्त नहीं थे, जो आजकल एक नए नई टर्म चली है, बड़ी प्रचलित है, बड़ा बोलने में मज़ा आता है कुछ लोगों को कि किसी को भी जो उनके विचार के विरोधी हों, जो उनके विचार से असहमत हों, उनको अंधभक्त की संज्ञा दी जाती है। खैर, उससे कोई फ़र्क पड़ता नहीं, उससे कोई फ़र्क इस देश के लोगों को पड़ता नहीं। वो जिस वातावरण में वो लोग रहते हैं, वो वातावरण इस देश के वातावरण से कहीं मेल नहीं खाता। इस देश की गांव और देहात की मिट्टी से उसका कोई नाता नहीं है। लेकिन आज बात yogiadityanath के उस भाषण की, उन्होंने कहा जिस कालखंड में ये रचना हुई है उसको समझने की ज़रूरत है, जिस भाषा में बोली में ये लिखी गई है उसको समझने की ज़रूरत है, उस समय की जो प्रचलित सामाजिक मान्यताएं थीं उसको समझने की ज़रूरत है। और उन्होंने कहा कि तुलसीदास जी को तो अकबर ने अपने दरबार में बुलाया था, वो, वो चाहता था कि उनके दरबार का हिस्सा बने, तो तुलसीदास ने टका सा जवाब दिया था, हम चाकर रघुबीर के पढ़े लिखो दरबार। यानी उनका हम तो भगवान राम के चाकर हैं, नौकर हैं, और ये दरबार तो पढ़े लिखे लोगों का है। तुलसी अब का होएंगे नर के मनसबदार। तो भगवान के चाकर छोड़कर क्या मनुष्य के चाकर बनेंगे तुलसी? और उन्होंने जाने से मना कर दिया। ये वो समय था जब महिलाओं पर सबसे ज़्यादा खतरा था। भारतीय संस्कृति के इतिहास में महिलाएं अगर सबसे ज़्यादा असुरक्षित थीं तो वो मुस्लिम और मुग़ल शासकों के राज में थीं। उस समय ये लिखा गया है और इसका संदर्भ समझिए, वो भी समझाया yogiadityanath ने। ये संदर्भ है रामचरितमानस का, जब भगवान राम लंका पर चढ़ाई की तैयारी कर रहे हैं और समुद्र से प्रार्थना करते हैं कि हमको जाने का मार्ग दो, समुद्र के पार जाना है उनको लंका। अब आप देखिए, भगवान कुछ भी कर सकते थे। भगवान का जो भक्त कर सकता है वो भी भगवान ने अपने अपनी शक्ति से नहीं किया। भगवान के भक्त कौन? हनुमान जी। हनुमान जी को पुल की जरूरत नहीं पड़ी, वो लंका लांघ गए।
भगवान चाहते तो क्षण भर में ये सब हो सकता था, लेकिन वो तीन दिन तक समुद्र की प्रार्थना करते रहे। इस दौरान लक्ष्मण बड़े जो है अधीर हो रहे थे कि ये ये नहीं करना चाहिए। आखिर में जब तीन दिन हो गए और समुद्र पिघला नहीं, वो रास्ता मार्ग देने को तैयार नहीं हुआ, तब भगवान राम ने कहा, विनय न मानत जड़द जल, गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिन होत न प्रीत। लक्ष्मण का चेहरा खिल गया। लक्ष्मण चाहते थे यही होना चाहिए कि भय के बिना प्रीति नहीं होती, तो बात सुनी जाती है ताकतवर की। और जब भगवान राम ने धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाई तो सागर देवता प्रकट हो गए। प्रभु भल कीन्ही सीख मोहि दीन्ही, मर ज्यादा पुनि तुम्हरी कीन्ही। ढोल गंवार शूद्र पशुनारी, सकल ताड़ना के अधिकारी। ये पूरा संदर्भ है। समुद्र कह रहा है कि अच्छा हुआ आपने मुझे सीख दे दी, अच्छा हुआ आपने मुझे समझा दिया, अच्छा हुआ आपने मेरी आंखें खोल दी और अपनी मर्यादा को कायम रखा। अब इसका इसका जो भाष्य किया जाता है, जिनको रामचरितमानस को बुरा बताना है, जिनको हिंदू धर्म को गाली देना है, जिनको सनातन धर्म के खिलाफ एक विमर्श खड़ा करना है, जिनको हिंदुओं को जातियों में बांटना है, जो जाति की राजनीति करना चाहते हैं क्योंकि वो हिंदुत्व से लड़ नहीं सकते, वो जाति की राजनीति करना चाहते हैं क्योंकि वो भारतीय संस्कृति से लड़ नहीं सकते। ऐसे लोगों के लिए एक ही आसरा है कि विद्वेष फैलाओ, समाज में विभेद पैदा करो, उसके लिए ऐसी रचनाओं का ऐसा भाष्य करो जो उनका मूल अर्थ हो ही नहीं, गलत रूप में पेश करो। तो ढोल गंवार शूद्र पशुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी। अब सवाल इसमें कुल प्रश्न जो उठता है एक शब्द पर, ताड़ना। देखिए, ये रचना की गई चित्रकूट में, चित्रकूट बुंदेलखंड में आता है, तो वहाँ की बोली का भी असर है। ताड़न शब्द है और मुख्यमंत्री ने इसका उदाहरण दिया। उन्होंने कहा, मोर लड़का को ताड़े रहियो। तो इसका क्या मतलब है? उसको पीटना? इसका मतलब है उसका, उसकी देखभाल करना, वो उसको संरक्षण देना, उसका ध्यान रखना। दूसरा दिया, भैया इतनी देर से एका ताड़त आहा, मतलब इतनी देर से इसको देख रहे हैं। तो ताड़ना का जो अर्थ बताने की कोशिश हो रही है और जिस संदर्भ में उसका इस्तेमाल किया गया है रामचरितमानस में, दोनों अलग-अलग है। अब सवाल यह है कि इन लोगों के लिए क्यों ऐसा कहा गया है? तो ढोल पीटते हैं तब वो बजता है, तब उससे ध्वनि निकलती है, संगीत निकलता है, तो उसकी देखभाल करना ज़रूरी है। सिर्फ ढोल को बजाते रहेंगे, उसकी देखभाल नहीं करेंगे तो एक दिन काम नहीं आएगा। ढोल गंवार, गंवार का मतलब अशिक्षित व्यक्ति, उसको देखभाल की ज़रूरत है, उसको समर्थन की ज़रूरत है, उसको सहायता की ज़रूरत है।
उसकी देखभाल करने की ज़रूरत है। शूद्र शब्द जो है उसको सीधे जोड़ दिया जाता है दलितों से। और शूद्र का मतलब जो वर्ण व्यवस्था में है, वो जो श्रमजीवी हैं, जो श्रम का काम करते हैं, श्रमिक हैं, उनके लिए। और योगी जी ने कहा भी कि डॉक्टर अंबेडकर ने इसीलिए कहा था कि दलितों को शूद्र कहना बंद कीजिए, दलित शूद्र नहीं हैं। तो ढोल, गंवार, शूद्र, पशु का मतलब आप समझ ही रहे हैं, उनको रक्षा की, संरक्षण की ज़रूरत होती ही है, वो अपनी व्यथा तो व्यक्त भी नहीं कर सकते। और नारी क्यों? मैंने शुरू में ही जिक्र किया कि ये, ये जिस कालखंड में ये लिखा गया है उस समय नारी सबसे असुरक्षित थी, तो उसको सुरक्षा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो ये समुद्र कह रहा है कि इन सबको संरक्षण की ज़रूरत है, और वो हाथ जोड़कर कहता है कि ये, ये आपकी मर्यादा के अनुरूप है कि आपने मुझे इसकी शिक्षा दी, इसके बारे में बताया। तो संदर्भ को समझे बिना, शब्द का अर्थ समझे बिना अनर्थ करने की कोशिश हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि हिंदू धर्म के खिलाफ बोलना बहुत आसान है। और योगी जी ने कहा किसी और मत मजहब के बारे में ऐसा जरा बोल कर दिखाइए। ये सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं के अपमान और पूरे हिंदू समाज के अपमान के लिए किया जा रहा है। फिर उन्होंने एक किस्सा सुनाया कि वो मॉरिशस गए थे एक पार्लियामेंट्री डेलीगेशन में, और वहाँ मॉरिशस के लोगों से जो गिरमिटिया बनकर वहाँ पहुँचे थे उनसे पूछा, अब वो सामाजिक रूप से बड़ी अच्छी स्थिति में है, कोई प्रधानमंत्री है, कोई मंत्री है, कोई राष्ट्रपति बना है, इस तरह के पदों पर है। उनसे पूछा कि भारत से जब आए थे उसके बाद से कुछ बचा है? तो उन्होंने कहा कि एक ही चीज़ बची है, रामचरितमानस का गुटखा। अब आप देखिए रामचरितमानस के महत्व को इससे समझिए कि सैकड़ों साल से जो लोग, जिन लोगों ने इतना संघर्ष किया, इतनी पीड़ा सही, उन्होंने बचा कर क्या रखा रामचरितमानस को। और उनको गाली कौन दे रहे हैं, उसकी प्रतियां कौन फाड़ रहे हैं। फिर योगी जी ने जो कहा, उन्होंने कहा कि ये राम कृष्ण की धरती है, उत्तर प्रदेश के लिए कहा, ये गंगा जमुना की धरती है। इस बात पर गर्व होना चाहिए हमें कि ये रामचरितमानस की रचना उत्तर प्रदेश में हुई, लेकिन इसके विपरीत हिंदुओं को अपमानित करने का काम हो रहा है। फिर उन्होंने व्यंग किया, कहा विरासत में और बहुत सी चीज़ें मिल सकती हैं, लेकिन बुद्धि विरासत में नहीं मिलती। और उन्होंने अपने भाषण का अंत किया यह कहते हुए, जाको विधि दारुण दुख दीन्हा, ताकि मति पहले हर लीन्हा। तो ये है समाजवादी पार्टी का हाल, ये है उत्तर प्रदेश और बिहार की मंडलवादी पार्टियों का हाल, और इसका जो रोग जो है बढ़ रहा है उन लोगों के बीच में जो सनातन धर्म के विरोधी हैं, जो सनातन धर्म को खलनायक बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
उसी रास्ते पर कांग्रेस भी जा रही है। कांग्रेस ने तय किया है कि 2024 का उसका जो लोकसभा चुनाव का विमर्श होगा उसमें प्रमुख होगा जाति। जाति की बात जो भी करे तो समझ लीजिए कि वो हिंदू धर्म को तोड़ने की कोशिश कर रहा है, हिंदुओं को बांटने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि इन लोगों को लगता है कि इनकी राजनीति तभी फल फूल सकती है जब हिंदू विभाजित हो। जिस तरह से मुगल और मुस्लिम काल में था, जिस तरह से ब्रिटिश काल में था, जिस तरह से नेहरू काल में था, उसी तरह से हिंदू विभाजित रहे। हिंदुओं की एकता इनकी राजनीति के लिए एक तरह से मौत का फरमान है। इसलिए हिंदू धर्म के खिलाफ है कि राजनीति चलती रहे, हिंदू धर्म भले ही खत्म हो जाए। तो ऐसे लोगों से बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है, ऐसे लोगों की नीयत को समझने की ज़रूरत है। उनकी नीयत समझेंगे तब उनकी नीति समझ में आएगी। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।